Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी मार्केट में आती है तो उस टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई बहुत सारे बातें सामने आती है। कुछ बातें सच होती है, कुछ बातें झूठ होती है और कुछ बातें गलतफहमियां पैदा करती है। और ऐसी ही एक बहुत ही बड़ी गलतफहमी bs6 bike और scooter को लेकर है, जो कि I am sure आपने भी सुना होगा और आपको भी ये सलाह जरूर से मिला होगा कि bs6 bike या scooter में कम से कम 2 लीटर या 3 लीटर पेट्रोल रखना जरूरी होता है। अगर आप नहीं रखोगे तो उससे जो गाड़ी में fuel pump को दिया गया है वो fuel pump खराब हो सकता है, जो फ्यूल इंजेक्टर है वो गंदा या जाम हो सकता है, जिससे इंजन का परफॉर्मेंस, माइलेज ये सब कम हो सकता है। ये कई बार सुनने को मिलता है। लेकिन फिर सिंपल लॉजिक वाली बात तो ये है कि एक bike जिसमें मान लेते हैं कि 12 लीटर का पेट्रोल टैंक है, ठीक है, उसमें भी आपको 2 या 3 लीटर ही पेट्रोल रखना है कम से कम। एक scooty जिसमें मान लेते हैं कि fuel tank जो है वो है 5 या 5.5 लीटर का, उसमें भी आपको सेम 2 या 3 लीटर ले रखना है। तो ये क्या लॉजिक बनता है? और एक बंदा जो अपने scooty को बहुत ज़्यादा चलाता है, ऐसे में तो उसे हर दिन पेट्रोल पंप जाना पड़ेगा या हमेशा फुल टैंक ही कराना पड़ेगा। और सेम ये बात bike वालों के लिए भी लागू हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये जो पॉइंट है इससे जुड़े हुए 3 इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो कि मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, जिससे इस टॉपिक से रिलेटेड आपका जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर के बारे में बताना चाहूंगा। अगर आप गेट 2023 का प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस टाइम पे आपके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो कि आपको प्रोवाइड करा रही है PrepLadder Learning App. App का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आपको ऐप को Download करके साइन अप कर लेना और साइन अप करते ही आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो सैंपल वीडियोस है, जो लेक्चर्स वगैरह है, जो टेस्ट सीरीज है, उनका फ्री एक्सेस मिल जाएगा। लेकिन अगर आप PrepLadder के प्रीमियम कोर्सेज का, प्रीमियम पैक्स का एक्सेस चाहते हो तो फिर आपको PrepLadder GATE dream pack का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। ये सब्सक्रिप्शन आप 6 महीने के लिए ले सकते हो या फिर 12 महीना, 18 महीना और 24 महीने के लिए भी ले सकते हो। मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है जहां पे आपको इन कोर्सेज पे, इन पैक्स पे 25% का डिस्काउंट भी मिल रहा है। सिंपली आपको जो मेरा कूपन कोड है MTH022 इसे यूज करना और इससे आपको 25% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अब चूंकि एक ड्रीम पैक है तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे आपको यहाँ पे वीडियो लेक्चर्स मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, क्वेश्चन बैंक मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा, custom module, statistics and analysis और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे। तो आप किसी भी ब्रांच से ताल्लुक रखते हो, आपके पास बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स से अपने गेट के जो प्रिपरेशन है उसे करने का। तो ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस ऐप को आप जरूर से Download कर ले। चलिए हम टॉपिक की बात करते हैं। तो फिर देखिए, जो 2 लीटर 3 लीटर पेट्रोल वाला चक्कर है वो आया कहाँ से? वो आया इसलिए क्योंकि जो bs6 bike और scooter है वहां पे fuel pump को यूज किया जाता है और जो fuel pump है उसका काम ये होता है कि पेट्रोल टैंक के अंदर में जो भी पेट्रोल है वो उस पेट्रोल को खींचता है और उस पेट्रोल को भेजता है फ्यूल इंजेक्टर तक। अब यहां पे मैं एग्जांपल लेना चाहूंगा जिससे ये टॉपिक ज्यादा अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा। देखो, अभी गर्मी का मौसम चल रहा है और बहुत सारे लोग गर्मी के मौसम में अपने घरों में या दुकानों में एयर कूलर का यूज करते हैं और एयर कूलर के अंदर में भी एक वाटर पंप लगा हुआ होता है जिसका काम यही होता है कि जो पानी है वो उसे ऊपर की तरफ चढ़ाता है।
और अक्सर एयर कूलर के लिए ये रिकमेंड किया जाता है कि अगर कूलर के अंदर में पानी कम हो या पानी नहीं हो उस टाइम पे हमें इस वाटर पंप को नहीं चलाना चाहिए। अगर चला देंगे तो ड्राई कंडीशन में क्या हो जाता है, सूखे कंडीशन में हो जाता है कि जो वाटर पंप है वो ख़राब हो सकता है, वो जल सकता है। ये हमें अक्सर सुनने को मिलता है। सेम यही लॉजिक जो हमारे bike या scooter है वहाँ पे भी लागू होता है। और वहाँ पे चूंकि fuel pump होता है तो वहाँ पे भी रिकमेंड होता है कि पेट्रोल को कम नहीं रखना चाहिए। लेकिन मेन पॉइंट तो यही कि पेट्रोल को कितना कम नहीं रखना चाहिए। देखिए मैं आपको एक सिंपल सा बात बताता हूँ, हर एक bike या scooter की अपनी अलग-अलग पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी होती है। कुछ में 8 लीटर का पेट्रोल टैंक होता है, कुछ में 10, कुछ में 12, किसी में 14 लीटर का भी पेट्रोल टैंक होता है। इसी तरह से हर bike या scooter का जो रिजर्व है, जो रिजर्व टैंक की अपनी अलग-अलग कैपेसिटी होती है। कुछ में आपको देखने को मिलेगा कि 1 लीटर का रिजर्व होता है, कुछ में 1.5 लीटर, कुछ में 2 लीटर, कुछ में 3 लीटर तक का भी रिजर्व होता है। अब सवाल यह है कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि आपके bike या scooter में रिजर्व कितने में आ जाता है, रिजर्व की कैपेसिटी कितनी है। तो सिंपली आपको अपने bike या scooter के साथ जो ऑनर्स मैनुअल मिलता है वहां से आप देख सकते हो। अगर वहां पे नहीं दिया गया है तो फिर आप गूगल करके भी जान सकते हो। तो पहले तो आपको पता कर लेना है कि रिजर्व कितने में आता है, रिजर्व टैंक की कैपेसिटी आपके bike या scooter की कितनी है, आप ये पता कर लिए। अब गाड़ी चलाते समय जैसे ही जो पेट्रोल है वो रिजर्व में आ जाए, यहाँ पर आपका तुरंत सवाल आएगा क्योंकि अब तो यहाँ पे पेटकॉक वाल्व को नहीं दिया जाता, तो आपको कैसे मालूम चलेगा कि रिजर्व में आया है कि नहीं आया है। तो अभी के टाइम पे जो मोस्टली bike या scooter आ रहे हैं वहां पे आप देखोगे कि इस तरह का आपको एक फ्यूल इंडिकेशन का लाइट दिखाई देगा और जैसे ही आपके bike या scooter का जो पेट्रोल टैंक है उसके अंदर में पेट्रोल रिजर्व में आ जाएगा तो ये लाइट जल जाता है। तो इस लाइट के जलते ही आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ गाड़ी जो है, गाड़ी का जो पेट्रोल टैंक है उसके अंदर में जो पेट्रोल है वो रिजर्व में आ चुका है। और अगर ये लाइट नहीं दिया गया तब तो फिर आपको एक अंदाजा लगाना पड़ेगा कि भाई रिजर्व में है कि नहीं है। तो जैसे ही रिजर्व में आ जाए उसके बाद यहाँ पे मैं आपको तीन राय देना चाहूँगा, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताना चाहूँगा। पॉइंट नंबर वन ये है कि आप कोशिश करो कि आपके bike या scooter में जैसे ही वो जो रिजर्व वाला लाइट जल जाए, जो पेट्रोल है वो रिजर्व में आ जाए, तो उसके बाद आप पेट्रोल को डला लो। ऐसा नहीं कि बेवजह दो लीटर तीन लीटर के चक्कर में बार बार डलाते रहो। जब रिजर्व में आ जाए उसके बाद आप डला लोगे तो वो जो fuel pump है उसके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। ये है पॉइंट नंबर वन। लेकिन पॉइंट नंबर टू ये है कि इन केस रिजर्व में आ भी गया है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि गुनाह हो जाएगा कि अगर आप उसके बाद अपने bike या scooter को चलाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। रिजर्व में आने के बाद भी आप चला सकते हो, लेकिन जस्ट कोशिश करो कि रिजर्व में आ गया है तो उसके कुछ देर चलाने के बाद या कुछ टाइम के बाद 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर के बाद एक बार आप कोशिश करो कि आप पेट्रोल को फिल कर लो और रिजर्व से ज़्यादा रखो। यहाँ पे मैं सीधा पॉइंट नंबर थ्री में आना चाहूँगा कि यहाँ पे दिक्कत क्या है कि मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत हम लोगों को आदत ये हो गया कि कार्बोरेटर वाली bike या scooter को हमने ज़्यादा चलाया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमें आदत होता है कि अपने bike या scooter का जो पेट्रोल टैंक है उसके अंदर जो पेट्रोल है वो पूरी तरह से सूख नहीं जाता, पेट्रोल का एक एक बूंद खत्म नहीं हो जाता है। बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि उसके बाद पेट्रोल को डलाते हैं, या तो वो धक्का देके पेट्रोल पंप तक ले जाते हैं या किसी और तरीके से पेट्रोल को डलाते हैं। जस्ट ये मेक श्योर करना कि आपको इस गलती को, इस हैबिट को जो हमारे bs6 bike या scooter है वहां पे बिल्कुल भी लागू नहीं करना है।
आप कोशिश करना है कि आपको कि भले ही रिजर्व में आ गया उसके बाद आप थोड़ा चला दो वो चलेगा, लेकिन आप ये कोशिश नहीं करो कि बार बार जो fuel tank है उसके अंदर पेट्रोल पूरी तरह से खत्म करो, फिर पचास सौ का डालो, फिर खत्म करो। इस हैबिट को जस्ट सुधार लेना है, क्योंकि इतने कम पेट्रोल के साथ या बार बार जो fuel tank के अंदर पेट्रोल पूरा खत्म करने की वजह से ये जो fuel pump है वो ज़्यादा जल सकता है, उसके पेट्रोल जो fuel pump है उसे ख़राब होने का चांस बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स ये है फैक्ट। कोई ज़रूरी नहीं कि दो से तीन लीटर रखो, रिजर्व के बारे में पता रखो, रिजर्व से कम आया तो पेट्रोल डला लो, रिजर्व से ऊपर रखोगे तो ज़्यादा बेहतर है, और जो पेट्रोल टैंक है उसे पूरी तरह से खाली नहीं करना है। ये मेरे तरफ से राय होने वाला इस टॉपिक से रिलेटेड। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.